Hello friends, Asha hub channel में आपका स्वागत है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाइए और मेरे नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले इसके लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं चीला। इसको वेज Omlete भी बोलते हैं। इसके लिए मैंने सबसे पहले लिया है बेसन। अब मैंने इसमें जस्ट ऐड किया है सॉल्ट। अब हम इसमें धीरे धीरे पानी डालकर इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी लगभग डोसे के बैटर जैसी होनी चाहिए, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना बहुत ज़्यादा पतला। पानी हम धीरे धीरे डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। इसको बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। लगभग ये इस कंसिस्टेंसी में आ जाना चाहिए। इसको हम बहुत अच्छी तरीके से फेंट लेंगे ताकि इसमें किसी भी प्रकार के लम्स ना रहें। आप जितना ज़्यादा इसको फेंटेंगे उतना ही हल्का आपका चीला बनेगा। अभी हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। अभी मैंने इसमें ये ग्रीन चिली ऐड किया है, ग्रीन कोरिएंडर, कटा हुआ प्याज, सॉल्ट। याद रखें मैंने सॉल्ट पहले भी ऐड किया था, तो यहाँ पे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें आप। लाल मिर्च पाउडर, टमाटर, आप चाहें तो कैरेट और कैप्सिकम भी डाल सकते हैं। और इन सभी को फिर से हम बहुत अच्छी तरीके से मिला लेंगे और एक तवे को गर्म करने के लिए रखेंगे। थोड़ा सा उस पर ऑयल डालेंगे और इस बैटर को इस तरीके से तवे पर स्प्रेड कर देंगे। आप कोशिश कीजिए ताकि बैटर से हम चीले को एक अच्छी शेप दे सकें। और अभी ये थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो गया है, तो हम थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे ताकि ये चीला तवे पे चिपके नहीं। और हम धीरे धीरे इसको साइड से चला देंगे।
अभी क्योंकि ये थोड़ा पलटने लायक हो गया है, इसका कलर चेंज हो गया है, तो हम धीरे से आराम से इसको पलट देंगे ताकि ये चीला दोनों तरफ से पक जाए। अभी हम इसको फिर से ढक देंगे स्लो फ्लेम पे लगभग टू मिनट्स के लिए। अभी हमारा चीला दोनों तरफ से पक चुका है। इसका कलर बहुत अच्छा आ गया है और ये दोनों तरफ से अभी लगभग बनके तैयार है। It's now ready to serve. और ये बहुत आसान है बनाना। आप प्लीज़ अपने घर में ट्राई कीजिएगा। Thank you for watching and if you like please subscribe and share my channel.